इस दोरान विकी जैन और अंकिता लोखंडे इस दोरान विकी जैन और अंकिता लोखंडे इस दोरान विकी जैन को पैर मारने की बात को उठाते हुए उन्हें समझाया भी जिसके बाद अंकिता लोखंडे परिशान भी दी विकी जैन की माने उन्हें बताया कि उनकी इस घटना के बाद पापा ने अंकिता की मा को फोन कर पूछा था कि क्या वो भी इसी तरह से अपन बता दे इस बार आने वाले वीकेंड का वार स्पेशल एपिसोड में सर्मान खान नहीं बलकी फिल्मेकर करन जोहर आने वाले हैं करन जोहर शो में आकर बतोर होस्ट घरवालों से तीखे सवाल जवाब करेंगे इस दोरान वो विकी जैन से पूछते हैं कि आखिर उन्होंने अंकिता लोखंडे से ये बात क्यूं नहीं पूची कि वो आपकी माँ को सौरी क्यूं कह रही थी इस पर अंकिता लोखंडे विकी को सपोर्ट करते हुए कहती हैं कि वो काफी सपोर्टिव हस्पेंड है Entertainment News में आने वाले वीकन का वार को लेकर काफी बस बन गया है करन जोहर की बातों के बाद विकी जैन अंकिता से पूचते हैं कि क्या उनके परिवार ने कभी उनके काम में दखल अंदाजी की है क्या उनके कपडों पर टोका टिपनी की है क्यूंकि उनके परिवार की एक खराब इमेज बाहर जा रही है विकी के सवालों पर अंकिता कहती है नहीं आपका परिवार हमेशा काफी सपोर्टिव रहा है विक्की पूछते हैं क्या मैंने कभी आपके अतीत को लेकर कुछ पूछताश की है अंकिता इस पर भी पती को ही सपोर्ट करते हुए कहती है नहीं आप हमेशा से बहुत सपोर्टिव और लविंग रहे हैं अब इस पर लोग जम कर कमेंज कर रहे हैं बता दें विक्की जैन की मा रंजना जैन ने बिग बॉस सत्रा की बाद कई मीडिया इंटर्विव्स दिये इन मीडिया इंटर्वियूस में अंकिता लोखंडे की सासूमा ने उन पर जम कर कर कटाक्ष किये हैं जिसके बाद entertainment users ने अंकिता लोखंडे की सास को खडू सास का भी tag दे दिया है। अंकिता लोखंडे की सासु मा के interview जम कर अब viral हो रहे हैं। जिसमें उन्होंने अंकिता लोखंडे को विक्की जैन के निवेश वाले बयान पर react करते हुए कहा था कि हीरोईनों को पालने में बहुत पैसे खच होते हैं ऐसे सरलता से तो आ नहीं जाती हैं बहुत नकरे होते हैं बहुत पैसा गवाना पड़ता है। सोशल मीडिया पर इन बयानों की खूप चर्चा हो रही है। अब देखना होगा आने वाला वीकेंड का वार और कितने खुला से करता है। बिरो रिपोर्ट वन मिन्ट निउस